जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel political Tamasha with doctor Arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो www.patreon.com/drarshikhan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रॉन का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिस, जिस पर क्लिक करके आप पेट्रॉन बन करके अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। आप अपने इस यूट्यूब चैनल की मेंबरशिप भी लेकर के अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। इसका लिंक भी मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिस पर क्लिक करके आप मेंबर बन सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं। एक मसला जो पिछले कुछ सालों से समझ में नहीं आ रहा है वो ये है कि the so called honey trap पे कोई सचिन, कोई pradeep kurulkar, कोई नीलेश वालिया, कोई विशाल ही क्यों फंसते हैं? आज तक एक भी अब्दुल गफ्फार, वसीम, फरहान क्यों नहीं फंसा? सोचिएगा जरूर, क्योंकि बेहद पेचीदा मसला है। पता नहीं सो कॉल्ड हनी ट्रैप में फंसने वाले लोगों को सरहद पार pakistan से कितना हनी चाहिए जो अपने यहाँ भारत में मौजूद नहीं है। दोस्तों, मुल्क के डिफेंस से जुड़ी इंफॉर्मेशन दुश्मन देश को देने वाले pradeep kurulkar के मामले में टॉमी एंकर और एंकराइन ना तो दहाड़ रहे हैं ना आर पार कर रहे हैं। अगर ये प्रदीप की जगह परवेज होता तब ये तमाम टॉमी चैनल्स इस मुल्क के तमाम मुसलमानों पर भड़ास निकाल रहे होते, लेकिन अब पूरी तरह से खामोश हैं। खैर, अब एटीएस की चार्जशीट दाखिल हो गई है। वीर सावरकर से इंस्पायर्ड DRDO यानी defence research and development organisation के rss से जुड़े ठरकी साइंटिस्ट pradeep kurulkar ने पाकिस्तानी लेडी खुफिया ऑपरेटर के साथ भारत के मिसाइल, ड्रोन और रोबोटिक्स प्रोग्राम से रिलेटेड जानकारियां शेयर करी। साथ ही ब्रह्मोस, अग्नि और यूसीवी जैसी मिसाइलों की इंफॉर्मेशन pakistan को भेजी। अब इस गद्दारी और हरामखोरी को हनी ट्रैप बताया जा रहा है। पता नहीं हनी में क्या देखकर संघी साइंटिस्ट ने ब्रह्मोस, अग्नि और यूसीवी से रिलेटेड सब कुछ बता दिया। इस शख्स के जगह अगर अब्दुल होता तो आईएस का आतंकवादी बताया जा रहा होता। नए भारत में कानून सबके लिए बराबर तरीके से काम करता है, इस पर तालियां बजाइए दोस्तों। जरा सोचिए, संघी साइंटिस्ट हनी ट्रैप में फंस गया और DRDO की सीक्रेट इंफॉर्मेशन पाकिस्तानी लड़की को व्हाट्सएप कर दी।
अग्नि, पृथ्वी, आकाश, धनुष, मिसाइलों की जानकारियां भेजती। वाह वाह, क्या बात है। प्यार मोहब्बत के खेल में मिसाइल और रडार की बातें कौन गधा करता है? भैया पूरे मुल्क को बेवकूफ समझ के रख रखा है क्या? अरे फंसा होता तो फंसने वाली फांस पर बात करता, लड़का लड़की वाली रोमांटिक बात करता, मिसाइल की इंफॉर्मेशन थोड़ी ही ना भेजता। पूरी कहानी फर्जी है। सीधा और एकदम साफ मामला है कि rss से जुड़े भाई साहब pakistan को खुफिया जानकारियां देकर जमकर पैसा कमा रहे थे। अब पकड़े गए हैं। DRDO में काम करते थे, बड़े वाले राष्ट्रवादी थे, खाकी हाफ पैंट पहनकर ज्ञान बांटते थे। बस चैट बॉक्स में एक पाकिस्तानी खूबसूरत लड़की आ गई और ये बेचारे फंस गए। बेचारे बड़े मासूम हैं, इनको ये भी नहीं पता कि पाकिस्तानी लड़की DRDO की इंफॉर्मेशन क्यों मांगेगी। और अगर कोई इतना बड़ा गधा है तो उसको DRDO में रखा किस बेवकूफ ने। खैर अब इन अंकल को छोड़िए, दिल्ली की तरफ देखें तो दोस्तों फॉरेन मिनिस्ट्री के एक भाई साहब बरेली की अंजलि को मंत्रालय के दस्तावेज व्हाट्सएप कर रहे थे। इनसे कोई जरा पूछे कि बरेली की अंजलि को मंत्रालय के दस्तावेज क्यों चाहिए थे। वो बरेली की अंजलि नहीं, pakistan का अंजला था और इन भाई साहब को इस गद्दारी के बदले में पैसे भेजता था। सो कॉल्ड हनी ट्रैप का तमाशा समझ से परे है। rss वालों को pakistan से बड़ा प्यार है, खुद ही हनी ढूंढ ढूंढ कर ट्रैप हो जा रहे हैं। वैसे दोस्तों हकीकत तो वही है कि हनी ट्रैप तो बस बहाना है, इन गद्दारों को मुल्क बेचकर पैसा कमाना है। खैर घोटालेबाजी करके पैसा कमाने से याद आई ईडी यानी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। तो दोस्तों एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के डायरेक्टर संजय मिश्रा के सर्विस एक्सटेंशन को supreme court ने इलीगल ठहराया है। कोर्ट ने कहा है कि संजय मिश्रा का कार्यकाल बढ़ाना supreme court के 2021 के फैसले का वायलेशन है। तो आपको बता दूं कि संजय मिश्रा को नवंबर 2018 में ऑपोजिशन के नेताओं का शिकार करने वाली ईडी का डायरेक्टर बनाया गया था। आपको बता दूं कि संजय मिश्रा वही ऑफिसर हैं जिन्होंने सोनिया गांधी, राहुल गांधी, एनडीटीवी, पी चिदम्बरम, कार्ति चिदम्बरम, फारूक अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती के खिलाफ जांच करी है। अब आप इस सर्विस एक्सटेंशन के सियासी तमाशे को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। आप ये भी समझ सकते हैं अब कि modi सरकार ईडी के डायरेक्टर साहब से कौन सा देश हित का जरूरी काम ले रही थी या ले रही है।
खैर, नवंबर 2018 में ऑपोजिशन के नेताओं का शिकार करने वाली ईडी का डायरेक्टर बनाए जाने के बाद से उन्हें तीन बार एक्सटेंशन दिया जा चुका है। उनका पहला टेन्योर यानी उनका पहला कार्यकाल नवंबर 2020 में खत्म होने वाला था, लेकिन modi सरकार ने एक साल के लिए पहले बढ़ा दिया। फिर सरकार के इस फैसले को supreme court में चैलेंज किया गया। सितंबर 2021 में supreme court ने इस मामले में फैसला सुनाते हुए कहा कि मिश्रा को अब इस पद पर कोई एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा। हालांकि उनका मौजूदा कार्यकाल बरकरार रखा गया। कोर्ट ने कहा कि इमरजेंसी वाली सिचुएशन में थोड़े वक्त के लिए सर्विस एक्सटेंशन दिया जा सकता है। कोर्ट के ऑर्डर के बाद भी सरकार ने संजय मिश्रा को दो और सर्विस एक्सटेंशन दे दिए। इसके लिए नवंबर 2021 में एक ऑर्डिनेंस लाकर कानून में बदलाव यानी अमेंडमेंट भी कर दिया गया। इस अमेंडमेंट को भी कोर्ट में चुनौती दी गई। modi सरकार ने कोर्ट में कहा कि उनका रहना देश हित में बहुत जरूरी है, वो कई जरूरी मामलों की जांच कर रहे हैं। इस पर कोर्ट ने पूछा कि अगर पूरे डिपार्टमेंट में एक आदमी नहीं रहेगा तो क्या पूरा डिपार्टमेंट काम करना ही बंद कर देगा? supreme court ने उनके बार-बार बढ़ते कार्यकाल को इलीगल ठहराते हुए कहा है कि 31 जुलाई तक वो रह सकते हैं, तब तक नया ऑफिसर चुन लिया जाए। खैर, अब आप सब समझ ही सकते हैं कि संजय मिश्रा अब तक कौन सा देश हित का जरूरी काम कर रहे थे। खैर, ईडी के डायरेक्टर का तीसरी बार कार्यकाल बढ़ाने के modi सरकार के इस फैसले को इलीगल करार देने के supreme court के फैसले के बाद होम मिनिस्टर amit shah ने अपने क्रिटिक्स को निशाने पर लिया है। सोशल मीडिया साइट ट्विटर पर उन्होंने लिखा है कि ईडी मामले पर supreme court के फैसले पर खुशी मनाने वाले कई वजहों से भ्रम में हैं। amit shah ने कहा है कि जबकि supreme court ने संसद में पास करे गए सीवीसी कानून में बदलाव को बरकरार रखा है, उनके मुताबिक करप्ट और कानून का गलत इस्तेमाल करने वालों पर कार्रवाई करने की ईडी की पावर पहले जैसी ही रहेगी और ऐसे में ईडी का डायरेक्टर कौन है ये अहम नहीं है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। पेट्रॉन का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जिस पर क्लिक करके आप पेट्रॉन बन करके अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। और दोस्तों, आप अपने इस यूट्यूब चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। इसका लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल की मेंबरशिप लेकर के अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। और आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। हमारा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।